नमस्कार मित्रो श्री दक्षुना मुर्ति विद्यामंदी नी यूटूब चैनल मां गावी साहिप फरी एकवार आपनू हार्दिक स्वागत करूछू 1210 विशै हिंदी विशियांग छे एक प्रस्न चार उत्तर अर्थात कि एक प्रस्न छे अने एना चार जवाब छे तो एना जे कवी से सी प्रकास जी एनों साहित्य प्रकास जे लेख परन्तु आपने गद्य साहित्य पणता पेला कई बाबत धेन राखवी ए समझवा जरूरी छे इतले के गद्य साहित्य नी सरुवात करता पेला जे चार कउसलियों छे ए समझवा जरूरी छे तो चार कउसलियों छे चार कउसलियों छे वित्रो आजी विशे हस्तू छे ए दमारे ज्यारे बीड करसो त्यारे समझवानी छे परन्तु आपने हिंदी साहित्य पणता पेला आब आब जानी लीवी जरूरी छे तो तमें जो दरेक बाला खोय छे लेके ज्यारे जर्मा लेचे त्यारे एक सूझ बोलतून थी समाय अंतरे थोड़ो समय जाये छे त्यारे ए हमेशा वित्तानी अथवा तो मातानी सामे टगर टगर जोया करे छे अथवा एनी सामे ए जोये तो ये पहली जे काउचल या छे साम्हलूं कास देल रखोनूंछे साम्हलूं ये एनी इंग्लिस मां कईये छे हीह रीं तो बालक जे रिते सामले चे लेके hearing पसी ए धिमे धिमे तमे जो जो तमे बोला उसो के बेटा पपा तो ए पपा बोलवारी कोसिस कर चे लेके बालक जे रे सामले पसी एनो बिजू का उसरिय चे बोलू तो एने इंगलिस मा कहे चे speaking पसी ए बोले रहे तियार बाद ए हमेसा अमुक किसो रवस्ता मा आवे जाए तियारे एनो जे वांचन चे ये वांचन नी सरुवात थाए चे लेके तीजू जे कवसलिय चे ये चे वांचवू अर्था ये इंगलिस मा कहे चे रीडिंग अने च्वाथू जे कवसलिय चे एतले के कोईपन कभी बने कोईपन लेखक बने एतले एने लखू जूए एतले के आकलमनों उप्योक करो जो ये एतले के च्वाथू जे कवसलिय चे ये लखवू लखवानों अर्थ थाए चे व्राइटिंग् व्राइटिंग ये लखवु एटीके आ चार कौशनियों छे त्याना द्वारा आपने गद्या साही त्याने समझवानूं छे एलेके सांबलूं एलेके आ कान्ती सांबलूं एन हीरिंग क्या वामावें छे पच्चि ये बालक बोलवानी कौसिस करें छे एलेके स्पीकिंग पसी ये वांचन करेखे, वांचन इटले के रीडिंग और लखवू इटले के राइटिंग। पद्धियों साईतियों आभ्याशकरी सकाए चेव वारता कथन याcel टिवारता द्वारा याज़ी秃री तक 2016 और मोस्ट आए पी पद्धती छें प्रोजेक्ट पद्धती अलेके आरीते पन बध्यने बनी आधे च्वाथी यानी भाब बद चे पारायन बद्धती तुम आप आरायन एकले चूताई एपन समझू जरूरी चे उलिके पारायन एकले की जे गुरु मोले छे औने सीशिय शामरे छे इंडेके बुरुनु बोलेलू शीशिय ग्रहन करे छे आलिके प्रश्णों पंधियन हुख पत्ति और टास्वरा फिरेओ रिलख अवसर पत्ति में पत्तिय डिलरेफीया सी स्दुर में थे थे, सरे बलामा बहांofod Live-tune listening, अजिंद थे में शेaraus स्ती करें before the activity it was about by recommending the other अचार कउसलियों केल वा जरूरी छे रेवने ऊसी चाहे देह दो स्कून प्रोजेक्ट पद्धती पारायन पद्धती स्वाध्याय पद्धती अने प्रश्णों तरी पद्धती तो आटली रित थी अने प्रोजेक्ट प्रश्णों पद्धती गद्ध्यानों अभियास करी सकाई छे तो गद्ध्याने समझता प्याला इंके पार्थ भनता प्याला आतली वाबतनूं खास द्यान रखवानूं छे यह थी आपने गद्ध्यानों सरण रित Keys करी सके छे तो आजनो आपनो पाठ छे एक प्रस्ण चार उत्तर तो एनो कवी से सी प्रकास हवे एनो जे सहीत्य प्रकार से एध्यान राफानों छे अईया एक कुको प्रस्ण बने छे कि एक प्रस्ण चार उत्तर एना लेखक कौन छे तो शी प्रकास एनो सहीत्य प्रकार से तो के छे लेख तो what is the meaning of लेख तो के लेख नो अर्थ सूथाई चे एपन समझू जरूरी चे तो लेख एक कवीजनी लखेली बाबत चे तो जो छोटी सोटी बातों पर गहरा चिंतन उसे लेख कहते है तो छोटी सोटी बातों में गहरा चिंतन तो के जे नानी नानी बाबत चे जे टूकी अने टचुकडी वात चे एना उपर गहरा एटले के खुबज विचार पूरवक चिंतन करवा मां आवे एनसु केवामा आवे छे लेख केवामा आवे चे तो सहित्य प्रकार पन याद राखोनों छे एक प्रस्ण चार उत्तर एना कवि से सी प्रकास सहित्य प्रकार से लेख तो लेख नों अर्थ ताए छे छोटी छोटी बातों में गहरा चिन्तन अहले कि जे नानी नानी बाब बज छे एना उपर उन्नान पुरुवग अथवा विचार पुरुवग जे चिन्तन करवामा आवे छे एने लेख केवामा आवे छे इमा हवे आ पाठनी अंदर शूपए छे ना पर आपड़े जे ए तो प्रस्तुत पाठनी अंदर कवी जे इमांदारी लगन अने निष्टाद्वारा कोईपन कारिया करवानूं सुचन करे चे तमे कोईपन प्रच्न करो कोईपन कारिया करो तो इह हमेसा होव को अने ये ना जुदा जुदा चार त्दर छे तो हवे अपने ए शमझे बानू ए प्रस्णा छूँँँछे तो कभी एव केछे के आ देशनी अंदर विचार्शील एट लेके महानों बहो विचार्शील व्यक्तियों और अने महान अन्दोलनों एटले के मोटा अन्दोलनों तो के आ देशनी अंदर एमनों एकज प्रस्णा छे के आ देशनी अंदर महान व्यक्तियों छे मोटा मोटा समाज सुधारकना अन्दोलनों थाए छे तो आपड़ों देश छे ए विकास कैम नथी पामतो एटले के उन नथी कैम नथी पामतो अथवा विकास कैम नथी पामतो आ येमनों प्रस्णा छे मुस्टा एंटी के आ येकाज प्रस्णा उपर आखो पाठ रजु थेलो छे एटले के कभी सी प्रकास जिये हुके छे के आपड़ा देश माँ आवा महान विचारा के लेके महान पूरुसों छे संतों छे तो आटला सजन पूरुसों हो आशता दोलनों थाये छे सता पन आपनों देश विकास केम पाम्तों नथी अथवा उन्नती केम पाम्तों नथी तो आप विकास मासू नडेचे चे तो आपने विजादेशों नी समकक्साय अथ्वा विजा देश नी हरोल मां आपड़े कैम आउता नथी आ एकज एमनी चिंता छे तो आज ये चिंता छे एना उपर एमनी दे आपको पाठ रजू करेलो छे कि एक प्रस्ण आइट के कवी नो एकज प्रस्ण छे सी प्रकास जी नो एकज प्रस्ण छे कि देश उन्नती कैम पामतो नथी अथ्वा देश विकास कैम पामतो नथी आपने विजा देश नी समकक्साय कैम नथी आ एक एमनू चिंतन छे अने एक आज प्रस्ण ए जुदा जुदा चार व्यक्तियों ने पूछे चे अने चारें व्यक्तियों पाछे ए जुदो जुदो जवाब मेलवे छे अनुबो एमने जे थयो ए आ पाठनी अंदर रजू करे छे एटले कविये एनू टाइटाल आपेल चे एक प्रस्ण चार उत्तर तो हवे आपने आजे चार प्रस्णों चे एक कया चे एलेके एक प्रस्ण चे एना जुदा जुदा जे जवाब चे एक कया चे ए जोवाना चे तो हवे प्रथम जे एमनो प्रस्ण चे एलेके प्रथम जे व्यक्तियों पूछे चे ए आपने ज एतले कें देश उन्नती केम नथी पामतो उन्नती केम नथी पामतो तो एमा एप प्यला व्यक्ति जे छे एछे इसाई पादरी तो हवे एमना एक जे मित्र छे एइसाई पादरी छे अने एइसाई पादरी ने लेखाक सी प्रकास जी आ प्रश्ण पुछे छे के भारत देश नी अंदर आवा संत पुरूसों छे महान एलिके मोटा मोटा अंदलनो थाए छे सता अमारो देश एलिके आपरो देश केम उन नती पामतो नथी केम विकास पामतो नथी आ प्रश्ण ए इसाई पादरी ने पुछे छे सरुवात मा इसाई पादरी आ प्रश्ण नो जवाब देवा मा संकोच अनुबहे छे परन्तु अंतमा ए सहमत थाए छे पादरी चे यह मने कुल 37 वश्णो अनुबव है लेके आप भारत देशनी अंदर ए 37 सुष्णी नोकरी करे छे अन्य सामाजीक शेवा आए लेके जे दरीद्रनी सेवा करता करता यहां लोग अपने काम का गर्वा नहीं लेते जो मुस्टाइबी छे अनु जवाब इसाई पादरी जवाब आपे छे पूल एमने 37 स्वस्वनु अनुबों छे एमनो जवाब छे यहां के लोग अपने काम में अपने काम का गर्व नहीं लेते तो जो कभी इसाई पादरी वो समझावे छे के आ भारतना जे लोगों छे आ भारतना जे प्रजा छे एसु छे यहां लोग अपने काम का गर्व नहीं लेते अर्थात पोता नो जे कारिया छे पोता नो जे वर्क छे ए निश्टा पुर्वक करता नथी तो आ 37 वर्ष्थी ए पोता नी नोकरी भारतनी अंदर करे छे अने एमनो जवाब छे यहां के लोग अपने काम का गर्व नहीं लेते लेके जे पोता नो तमें जो कोईपन तमें कारिया करो अने एमन तमें सफल थाओ तो यहनू गर्व लेवू जोईए परन्तु भारतना जे लोको छे ए पोता ना काम नो गर्व लेता नथी एटले आपनो दे सुन नती पामतो नथी एना उदाहरणम सी इसाय पादरी जणावे चे तमें जो के मनुसिया एटले के आपने नोकरी लेवा माटे मोटा मोटा आवेदन पत्रों करिये चे एले के सरकारी नोकरी लेवा माटे अथो अलो कोईपन पदमा भरती थवा माटे सु करिये चे मोटा मोटा आवेदन पत्रों भरिये छे अने ज्यां सुदी अपने नोक्री न मले त्यां सुदी ए अपने आसा राखिये छे अने मने नोक्री प्राप्त थाये परन्तु नोक्री मले गया पछी आपनने ए पदनू मुल्य रहतू नथी शुकाम कारण के कवी यह उकेछे यानिकी इसाय बादरी कहेछे यहां के लोग अपने काम का गर्वा नहीं लेते यहां के लोग अपने काम का गर्वा नहीं लेते तो आ मोटा मा मोटी खामे चे आ मोटा मा मोटी भूल चे आना थी विपरित यहां के विदेश मा तमें जाव चो तियां सुथाई चे के ए मोटा आव्यदन पत्रों करता नथी नोकरी प्राप्त करवा माटे ए मोटा मोटा आव्यदन नो करता नथी परन्तु ज्यारे एम ने नोकरी मले जाए एटले के विदेशना लोकोंने एम नूं पद मले जाए एटले ए निष्टा पुरुवक इमानदारी पुरुवक नोकरी करे चे तो आ मोट्टा मा मोटी खानी छे बारत अने विदेशनी के स्थान प्राप्त थया पछी ए पोतानू काम निष्टा पुरुवक नथी करता अने विदेशनू मुख्य प्रस्ण छे के नौकरी प्राप्त थया पछी निष्टा पुरुवक कारिया करे छे तो करे छे अने आ के चे के तमारा देशनी मोटामा मोटी आखामी छे के ज्यारे पद मले जाए ज्यारे नोकरी मले जाए तो तमने एनु मुल्या रहतु नथी परन्तु विदेश मासू थाये छे के एनु मुल्या रहे छे अने एनु नोकरी प्राप्त करवा माटे मोट्टा आवेदन पत्रों अथवा तो कोई पन प्रक्रिया नथी करता परन्तु ज्यारेमने मले जाये छे तिने के ये निष्टा पुरुवक इमानदारी पुरुवक कारिया करे विनम्रात्ता थी कारिया करे छे परन्तु भारतमा उल्टानू छे नोकरी मेलावा जुदा जुदा आवेदन पत्रों करे चे नुएकरी मलए जाए त्यारे यनू कोय मुलिया रहतू नथी एतले इसाई पादरी यहोगे छे के यहां के लोग अपने काम का गर्वा नहीं लेते हैं तो के आईना लोगो एनू गर्वा लेता नथी आ प्रथम प्रश्ण चे तो आवा इसाई पादरी सम्झावे छे इतले के निश्टा पूर्वक कारिया करवू जो ये हवे बिजा एक व्यक्ति छे इतले के जे आई-एस अधिकारी छे अथवा ते वो आई-एस मा नौकरी उपर रहेला छे अने अमने 300 वर्षनों पोतानों अनुबह छे एतले के आज जे बिजा व्यक्ति छे ए छे आई-एस अधिकारी जो जो तो आज बिजा व्यक्ति छे आई-एस अधिकारी तो अवे आज ये बिजा व्यक्ति छे आई-एस अधिकारी इतले लेखक सी प्रकास जी आ आज अधिकारी ये वो त्रीस भरश्थी अनू भव छे लिके अमनों नोकरी नो अनू अनू भव छे ये अमने आज प्रश्णा पुछे छे कि आ भारतु नी अंदर मोटा मोटा आंधलों नो थाय छे तो देश केम उन नती नती पाम दो केम विकास नती पाम दो तो आ येस अधिकारी एना प्रश्णा ना जवाब मा आपे छे प्रश्णा नो जवाब आपे छे के लोगों को अपनी जिम्मेदारी न समझना और इलेके भारतना लोगों को छे जिम्मेदारी न समझना और उठाए गए काम को पूरा न करने की बावना उठाए गए उठाए गए काम को न पूरा करना न पूरा करने की भावना और किसी को किसी पर विश्वास नहीं किसी को किसी पर विश्वास नहीं है तो जी आ आ येस अधिकाहे छे ये बे बावत समझावे छे सू समझावे छे कि आ भारतनी अंदर मुख्या जे समझिया छे आ छे कि लोगों को अपनी जिम्मेदारी न समझना आए भारतना लोगों छे ए पोतानी जे जवाब दारी छू छे एने बिलकूल समझता नथी अने जे कारिया ए पोते उठावे छे जे हाथ मा कारिया पकड़े छे एने पूरा करवानी एमनी भावना बिलकूल होती नथी एटले देश विकास पामतो नथी अने बिजी बावा जणावे छे कि आ भारतनी अंदर कोईने कोईना उपर विश्वास नथी एले के टूथ विश्वास तो विश्वास निष्टा जिम्मेदारी ए कोईना मान नथ कोई एँनि लेखक सि प्रकास ची आउप रश्ण आइस अधिकारी ने जणा वे चे के दिस कैम नहीं भीकास प्रामतो तियारे जे त्री सुवर्ष्टी नौकरे करेला आईस अदिकारी समझावे चे के लोगों को अपने जिम्मेदारी न समझना एठके भारत न जे लोकों चे यह पोतानी सु जिम्मेदारी एठके यहांने जवाबदारी स्वाँपामा आवे चे यह समझता नथी आने सु करे चे उठाए गए काम को न पुरा करने की भावना एटले के पुत्ते जे कारियाने हाथ मा ले छे अथवा जे कारिया पुत्ते पकड़े छे एने पुरू करवानी एम नामा बिल्कुल भावना नधी तो आ बावच्चे अने बिजी बावच्चे किसी को किसी पर विश्वास नहीं है एतले के कोईने कोईना पर विश्वास नधी सत्य अने सनातन बावच्चे कोईने पुरू कोईना पर विश्वास नधी वाई शो केके विश्वास ए मोटे बाबच चे परन्तु कोईने कोईना पर विश्वास नथी तो आ मुख्य अने सब सत्य गटना चे के मने खुद मारा पर विश्वास नथी एटले के कभी यू के चे कि किसी को किसी पर विश्वास नहीं है एटले के कोईने कोईना पर विश विश्वास नथी आ मोट्टा मा मोटी भारत देशनी खामी चे के कोई कोई ना अपर विश्वास अथ्वादो परोसो करी सकतू नथी एटले आ कारिया पुर्णा थतू नथी तो एना उदार्ण मा कभी एव शरस्मजानू उदार्ण आपने छे जो तमे पोलीस नेताओ मनु अमेरिका मा नियम चे के 10 वर्ष सुजित तमें सासन करी सकोचो 10 वर्ष पूर्णा थाए इतले ए शासन मा तमारे मुक्त थाओ जोई परन्तू भारत मा हो कोई नियम नथी मानस पिस्तालिस वरस पचास वरस दस दस वरस सासन भोगवे सतापन एनी जे इच्छा होए छे एन आना थी विप्रिदेवु थाए चे के विदेशनी अंदर मानस ने पोता ना पदनु जे मुल्य होए चे समझाये चे एले के दर्यक व्यक्ति पोता नी जे जवाबदारी होए चे ये अमुक उमरे मुकी दिवी जोई ये अने बीजू के पिता होए तो एने एना पूत्रह पर विश्वास करो जो ये 55 वरस ना पितानी उमर थाए तो येने एना पूत्रह ये लेके 28-22 वरस नो पूत्रह होए येना पर विश्वास न थी कारण के पिता ये पोतानु स्थान छोड़ू न थी आ भारत नी मोटा मा मोटी खामी छे एटले के ये नेता होए चे ये 55 व सदीकारी ओके छे के भारत मा कोईने कोईना उपर विश्वास न थी आने पोतानी जे ज़वाब दारी सोबेँ छे येने समझता न थी अने पूरवु करवाम फाग्यसाली समझता न थी के एकारी अने पूरुनी करवानी येमने भावना खोती नays तो आवा सरस्म जाना बे प्रस्नों नो अपणे आज अब्यास करूँ हवे लेक्चर माँ अपड़ा अगलना जीवी व्यक्ति छे आनो अब्यास करीशू लेसन नी अंदर प्रथम छे इसाई पाद्री नो प्रस्ना लखवानो छे अने बिजो प्रस्ना आये सदी करीशू कहे चे ये तमारा सब्दों मा समझाओ तो आप ये प्रस्णों नो अब्यास करवानों चे आईया हुमारो लेक्टर पूर्ण करूछु जय ही जय बारत अस्तु